Dear students, very good morning to all of you. I am your mathematics teacher. Today we will start with a new concept. Okay, uh, as you know, we had completed concept increasing और decreasing percentage yesterday. Okay, तो today we will start with new concept. ठीक है, तो जो आज का कंसेप्ट है ना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका एप्लीकेशन हमारी डे टू डे लाइफ और मैक्सिममली किस में यूज़ होता है, ये बिजनेस में। ठीक है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, तो मैं उम्मीद करूंगी कि सभी अच्छे से समझेंगे। ठीक है बेटा, तो हमारा जो कंसेप्ट है ना वो है बाइंग एंड सेलिंग। ठीक है, बाइंग और सेलिंग ये तो आप आ, मतलब पढ़ने से ही जान गए कि बाय क्या होता है और सेल क्या होता है। ठीक है, बाय होता है खरीदना और सेल होता है बेचना। ठीक है, तो अब शॉपकीपर जो होता है या जो कोई बिजनेस करता है तो उसका यही काम होता है कि एक जगह से खरीदा और दूसरी जगह पे बेच दिया। ठीक है, तो यही तो शॉपकीपर काम करता है। ठीक है, likewise I bought it for rupees six hundred and will send sell it for rupees six hundred ten. देखो बेटा, इस शॉपकीपर ने क्या किया कि सिक्स हंड्रेड में एक चीज़ खरीदी और फिर उसको बेच दिया सिक्स हंड्रेड टेन में। तो अब बताओ इसको प्रॉफिट हो रहा है ना, क्योंकि उनको दस रुपया प्रॉफिट हुआ इस चीज़ में। ठीक है, अब बेटा देखो, जो जिसमें उसने खरीदा उसको बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, और जितने में बेचा तो उसको बोलते हैं क्या, सेलिंग प्राइस। ओके बेटा, अब ना हमारे बिजनेस में ना हमें तीन चीज़ें मालूम होनी चाहिए। वो क्या होनी चाहिए कि देखो, अगर कॉस्ट प्राइस हमारा कम है, ठीक है, लेस देन है as compare to S P, तो हमेशा हमें क्या होगा, प्रॉफिट। क्योंकि देखो हमने पैसे कम लगाए और हमें ज़्यादा मिले पैसे उस चीज़ के। ठीक है, तो हमें क्या हो रहा है, प्रॉफिट। अगर हमने जितने की चीज़ लाई थी उतने की बेच दी तो ना ही हमें प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ, क्योंकि हमारे पैसे जितने थे ना वो उतने ही रहे। ठीक है, तो उसमें ना हमें लॉस हुआ और ना ही हमें क्या हुआ, फ़ायदा हुआ। ओके बेटा, नेक्स्ट है कि अगर हमारा कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है as compare to what, selling price, तो फिर क्या होगा, हमें लॉस होगा। ठीक है, जैसे कि मैंने पैसे ज़्यादा लगा दिए एक चीज़ पे और मुझे पैसे कम मिले उस चीज़ के। ठीक है, जैसे कि मैंने एक पेन खरीदा, ठीक है, पाँच रुपये का, और फिर मुझे बेचना पड़ा वो चार रुपये का, तो मुझे क्या हुआ, लॉस हुआ ना बेटा। तो इसका मतलब वो कौन बिजनेस किस में जाता है, लॉस में। ठीक है बेटा, अब देखो कुछ स्टेटमेंट्स दी दी गई हैं इसी को बेस मानकर, जैसे कि a toy bought for rupees seventy two is sold at rupees eighty. देखो बेटा सेवेंटी टू का खरीदा ना तो बेचा कितने का, एट्टी का। इसका मतलब जो मुनाफा हुआ ना इधर जो बिजनेसमैन था, ठीक है, शॉपकीपर या जो भी बिजनेसमैन था उसको मुनाफा हुआ एट रुपीज़। ठीक है बेटा, a T shirt Bought for rupees one twenty is sold at rupees hundred, ठीक है। वन ट्वेंटी की खरीदी और सौ रुपये में बेची, तो इधर तो प-, सामने पता लग रहा है कि उसको लॉस हुआ, इवन उसको अपनी पॉकेट से देने पड़े ट्वेंटी रुपीज़, ठीक है बेटा। Then है a cycle bought for rupees eight hundred is sold for rupees nine forty. Again यहाँ पे क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, ठीक है, प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। इस तरह से हमें पता लगता है कि प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। I hope कि आपको ये वाला कंसेप्ट थोड़ा बहुत समझ आया होगा। ओके बच्चों, नेक्स्ट, अब ये तो बहुत सिंपल कंसेप्ट था जो मैंने आपको समझाया और मुझे उम्मीद है कि आपको वो समझ भी आ गया होगा, ठीक है। अब एक छोटा सा एक स्टेप आगे है इसके ये वाला, ठीक है, प्रॉफिट और लॉस एज अ परसेंटेज। कल हमने इंक्रीज और डिक्रीज पढ़ा था ना परसेंटेज में, आज हमने प्रॉफिट और लॉस एज ए परसेंटेज पढ़ना है, ठीक है बेटा जी। तो इसमें क्या है, इस, इसमें भी हमारे पास क्या है, फॉर्मूलाज हैं इसको सॉल्व करने के लिए। ऐसे तो हम ऐसे भी निकाल सकते हैं लाइक वाइज कि अगर किसी ने बोला हो कि इतना प्रॉफिट है इस पे ये वगैरह, तो परसेंट करके, अब आपको तो पता है कि जैसे फिफ्टीन परसेंट किसी का निकाल सकते हो आप, प्लस कर सकते हो, वैसे भी निकाल सकते हैं, लेकिन अब इन शॉर्ट निकालना होता है ना, क्योंकि ये हमारे कॉम्पिटेटिव में भी आते हैं क्वेश्चंस, ठीक है, तो तब हमें शॉर्टकट निकालना है, तो शॉर्टकट के लिए हमें क्या चाहिए होता है, फॉर्मूलाज, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे फॉर्मूला लिखा है, ये किसका है, प्रॉफिट परसेंटेज का। तो क्या फॉर्मूला रहता है, profit upon CP, CP means what, cost price into hundred which is equals to, फिर उसने जो भी हमें स्टेटमेंट दी होगी ना उसको हमने फिलअप कर देना है, ठीक है बेटा जी। I hope कि आप सभी को समझ आ रहा होगा। जैसे कि देखो इधर स्टेटमेंट दी है, कॉस्ट प्राइस दिया है कितना हमें सेवेंटी टू, सेलिंग प्राइस दिया है कितना एट्टी, और प्रॉफिट दिया हुआ है हमें कितना रुपीस एट। अब बोला है कि बताओ प्रॉफिट परसेंटेज कितनी होगी, ठीक है, तो वेरी इजी, ठीक है, हम बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। प्रॉफिट परसेंटेज का हमारे पास फॉर्मूला है, ठीक है, तो फिल कर देंगे रिस्पेक्टिव जगहों पे जो जो हमारे पास डाटा दिया है उसने, ठीक है। प्रॉफिट कितना है उसने बताया था हमें रुपीज़ एट, तो एट लिख दिया प्रॉफिट की जगह। कॉस्ट प्राइस हमें पता है, कॉस्ट प्राइस कितने है सेवेंटी टू, तो सेवेंटी टू लिख दिया और हंड्रेड मल्टीप्लाई किया तो हमने जब कैलकुलेट किया तो आ गया क्या इलेवन वन बाय नाइन। बच्चों मुझे लगता है कि आप सभी को पता होगा ये इलेवन वन बाय नाइन का क्या मतलब है। ये मिक्स फ्रैक्शन में है, आप इसको फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। जब फ्रैक्शन में चेंज करते हैं तो nine into this one plus this one और अपॉन में यही रहता है, ठीक है बेटा। अगर किसी को नहीं पता होगा ना तो मुझे आप पूछ सकते हो डाउट सेशन में, या ऐसे भी पूछ सकते हो मैसेज करके, तो मैं आपको बता दूंगी, ठीक है बेटा जी। तो I hope कि आपको ये पता लग गया होगा प्रॉफिट परसेंट कैसे निकालते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है जो बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, और ये फॉर्मूले भूलने नहीं चाहिए आपको। ये एक इंपॉर्टेंट पेज, एक पेज अलग से उस पर फॉर्मूलाज लिखकर उसमें ये एडअप कर देना, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट है हमारा लॉस परसेंटेज, ठीक है। लॉस परसेंट कैसे निकालते हैं हम? Loss by CP into hundred. अब देखो फर्क क्या है उसमें और इसमें, कोई फर्क नहीं है। प्रॉफिट यहाँ पे आता है, ठीक है, यहाँ पे लॉस आता है, यहाँ पे CP, CP same, hundred, hundred same. बस याद रखना जब भी प्रॉफिट परसेंट निकालना है तो प्रॉफिट ऊपर रखना है, लॉस परसेंट निकालना है तो लॉस ऊपर रखना है। ओके बेटा, ठीक है। तो इस तरह से अब वैसे ही स्टेटमेंट्स दी होंगी, उसमें हमें डाटा दिया होगा, ठीक है। तो जब डाटा दिया होगा हमें सिर्फ फिलअप करना है उसको, ठीक है। लाइक वाइज की यहाँ पे सीपी दिया है हमें रुपीस वन ट्वेंटी, ठीक है। देन हमारे पास सेलिंग प्राइस कितना है, हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। तो हमें निकालना है, वेरी इजी वन। लॉस कितना है हमारे पास बेटा, अब देखो लॉस, लॉस निकाल सकते हो ना आप, आपको तो पता है लॉस कैसे निकालना है, selling price minus cost price, तो आ जाएगा कितना, ट्वेंटी, ठीक है बेटा। तो ये ट्वेंटी आ गया और कॉस्ट प्राइस तो उन्होंने दिया हुआ है वन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, और इसको जब हम डिवाइड वगैरह सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटीन टू बाय थ्री। तो आपको पता है ये मिक्स फ्रैक्शन है, इसको फ्रैक्शन में लिखो या इधर ऐसे लिखो, ठीक है बच्चों। तो मुझे लगता है कि आप सभी को ये समझ आया होगा। आज मैं ज़्यादा नहीं पढ़ा रही क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक है। इसी के बेसिस पे मैं आपको असाइनमेंट के तौर पर दो तीन क्वेश्चंस दूंगी। कल जब पीडीएफ बनाऊंगी ना तो उसमें वो क्वेश्चंस होंगे और आप सभी बच्चे मुझे वो क्वेश्चंस करके दिखाओगे। प्लीज़ बच्चों उसकी प्रैक्टिस ज़रूर करना। अगर आप कल ही वो प्रैक्टिस नहीं करोगे ना जब लेक्चर होगा तो तभी अगर आपने उसको प्रैक्टिस नहीं किया तो फिर आपको ये समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो I hope कि आप सभी ये प्रैक्टिस करोगे और साथ ही साथ इस कंसेप्ट को अच्छे से समझोगे। और अगर आपको कोई, कोई भी कंफ्यूजन आएगी तो आप मुझे पूछोगे। Thank you बेटा and have a nice day.